Friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, आज के इस video में हम computer से संबंधित 50 महत्वपूर्ण full form देखेंगे जो ज़्यादातर एग्जाम में देखने को मिलती हैं या जिनके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसलिए video आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, तो video पूरे एंड तक देखते रहिए। और देखिए, अगर आप हमारी video पहली बार देख रहे हैं तो channel को ज़रूर subscribe करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि आपको आने वाली video का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले बात करें computer की। तो देखिए, computer की full form क्या होती है? तो commonly operated machine particularly used for technical and educational research, ये computer की full form होती है। अब देखिए, यहाँ पर जो टेक्निकल है, यहाँ पर आपको ट्रेड भी मिल सकता है और टेक्नोलॉजी भी मिल सकता है, तो याद रखिएगा। अब देखिए, कई बार पूछा जाता है कि फादर ऑफ computer किसे कहा जाता है, यानी कि computer का पितामह या जनक किसे कहा जाता है। तो आप नीचे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने आपको computer के पहले video में करा दिया था। आगे है ए एल यू। तो देखिए, ए एल यू की full form होती है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। उसके बाद है A T M. A T M की full form क्या होती है? तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन, याद रखना है। आगे है C D ROM. C D ROM की full form होती है compact disc read only memory. उसके बाद है सी पी यू। देखिए, जो सी पी यू है इसके बारे में कई बार क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि computer का ब्रेन किसे कहा जाता है, यानी computer का मस्तिष्क किसे कहा जाता है, तो सी पी यू को कहा जाता है। अब सी पी यू की full form क्या होती है? तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, याद रखनी है। उसके बाद है कोबोल। तो देखिए, जो कोबोल है इसकी full form होती है कॉमन बिजनेसेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, याद रखना है। ये भी अभी हाल ही में जो रेलवे के एग्जाम चल रहे हैं वहाँ पर इसके बारे में full form पूछी गई थी। आगे है बात करें डीवीडी की, तो देखिए डीवीडी की full form होती है डिजिटल वीडियो डिस्क। अब देखिए, यहाँ पर जो वीडियो है इसकी जगह वर्सेटाइल भी हो सकता है, तो दोनों तरीके से याद रखनी है, डिजिटल वीडियो डिस्क या डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। उसके बाद है ई कॉमर्स। ई कॉमर्स की full form होती है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। उसके बाद है ईमेल। आप सभी को मालूम होगा, काफ़ी आसान है, ईमेल की full form होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। उसके बाद है E F T. E F T की full form हो जाएगी इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफ़र, और एफ ई टी की full form होगी फील्ड इफेक्ट ट्रांसिटोरी। तो दोनों अलग हैं, ये ई एफ टी की है इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफ़र और एफ ई टी की है फील्ड इफेक्ट ट्रांसिटोरी, याद रखना है। बात करें फोरट्रान की, तो देखिए जो फोरट्रान है यह एक computer की प्रोग्रामिंग भाषा है जिसकी full form होती है फॉर्मूला ट्रांसलेशन, याद रखना है।
जीपीएल, तो देखिए जीपीएल की फुल फॉर्म होती है जनरल पब्लिक लाइसेंस। उसके बाद है जीपीएस, काफ़ी महत्वपूर्ण है। जीपीएस की फुल फॉर्म होती है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, याद रखना है। चलिए आगे है जीयूआई, तो देखिए जीयूआई की फुल फॉर्म होती है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, याद रखना है। और बात करें एच एल एल की, तो देखिए ये भी महत्वपूर्ण है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है हाई लेवल लैंग्वेज। आगे है बात करें एचपी की, तो देखिए आप सभी जानते हैं एचपी यह एक सूचना तकनीकी कंपनी है जो कि अमेरिका की है। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो हैवलेट पैकार्ड होती है। उसके बाद है HTML, तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है HTML, इसकी फुल फॉर्म भी कई बार पूछी जाती है, याद रखनी है। क्या होती है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, याद रखना है। चलिए आगे है बात करें एच टी टी पी की, तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहले भी कई बार इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, याद रखना है। उसके बाद है आईबीएम, तो देखिए आईबीएम के बारे में आपको बता दूं, आईबीएम ये अमेरिका की एक सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी है जिसकी स्थापना 1911 को हुई थी। तो इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स, याद रखना है। उसके बाद है आईसी, आईसी की फुल फॉर्म भी कई बार पूछ ली जाती है, तो क्या होती है? इंटीग्रेटेड सर्किट। उसके बाद है आईपी, आईपी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेट प्रोटोकॉल। उसके बाद है जेपीईजी, जेपीईजी की फुल फॉर्म होती है जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप, याद रखना है। जेपीईजी, तो देखिए जेपीईजी की फुल फॉर्म होती है जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप। उसके बाद है लैन, एल ए एन, तो देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क, तो ये भी कई बार पूछ ली जाती है, याद रखनी है। आगे है बात करें एलसीडी की, तो देखिए एलसीडी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, याद रखना है। उसके बाद है एलईडी की, एलईडी की फुल फॉर्म होती है लाइट इमिटिंग डायोड, तो आपको दोनों याद रखनी है, एलसीडी और एलईडी की। उसके बाद है M I C R, M I C R की फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन, याद रखना है। उसके बाद है मॉडम, मॉडम के बारे में आप सभी जानते हैं, तो इसकी फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर डेमोडुलेटर। उसके बाद है M P E G, M P E G की फुल फॉर्म होती है मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। आगे है एम टी एन एल, तो देखिए जो एम टी एन एल है यह भारत सरकार के स्वामित्व वाली एक दूरसंचार कंपनी है। देखिए इसकी स्थापना 1986 में हुई थी। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड, याद रखना है। उसके बाद है ओ टी पी, देखिए ये भी महत्वपूर्ण है। ओ टी पी की फुल फॉर्म होती है वन टाइम पासवर्ड, याद रखना है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, जिससे कि मैं आपके लिए आगे भी इसी प्रकार से कंटिन्यू वीडियो ला सकूं।
नेक्स्ट है ओ एस। ओ एस यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम। बात करें ओ डबल एस की, तो ओ डबल एस की फुल फॉर्म होती है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, याद रखना है। देखिए बात करें पीसी की, पीसी यानी कि पर्सनल computer, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। बात करें पीडीएफ की, तो पीडीएफ की फुल फॉर्म होती है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, याद रखना है। चलिए आगे है, बात करें रैम की, तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए रैम की फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जाता है कि computer की अस्थायी मेमोरी कौन सी होती है, तो computer की अस्थायी मेमोरी रैम होती है, याद रखना है। बात करें रोम की, तो रोम की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी, और जो रोम होती है ये computer की स्थायी यानी कि परमानेंट मेमोरी होती है। तो आपको दोनों याद रखनी है, अस्थायी मेमोरी होती है रैम और स्थायी मेमोरी होती है रोम। चलिए आगे है यूपीएस। तो देखिए यूपीएस की फुल फॉर्म क्या होती है, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, याद रखना है। बात करें यूआरएल की, तो यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। उसके बाद है यूएसबी। यूएसबी यानी कि universal serial bus. Most important है यूएसबी क्योंकि ये रेलवे एनटीपीसी एग्जाम 2021 में पूछी गई है। बात करें बीडीयू की, तो बीडीयू की फुल फॉर्म होती है वीडियो डिस्प्ले यूनिट। चलिए आगे है, बात करें बैन की, बी ए एन, तो इसकी फुल फॉर्म होती है वैल्यू एडेड नेटवर्क। इसके बाद है B G A, B G A यानी कि वीडियो ग्राफिक्स एरे। बात करें वायरस की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है जो computer में वायरस आता है vital information resources under siege, याद रखना है। इसके बाद है बैन, डब्ल्यू ए एन, तो इसकी फुल फॉर्म होती है वाइड एरिया नेटवर्क। बात करें डब्ल्यू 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 की, तो देखिए ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड वाइड वेब, याद रखना है। बात करें बी ए आर सी की, तो देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो रेलवे के एग्जाम है 2021 में, तो वहाँ पर इससे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो बी ए आर सी की फुल फॉर्म होती है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। तो देखिए जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है यह मुंबई में स्थित है, यानी कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र मुंबई में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। देखिए इसकी स्थापना किसने की थी, तो होमी जहांगीर भाभा ने की थी, याद रखना है। चलिए आगे है, बात करें पीसीबी की, तो पीसीबी क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म होती है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इसके बाद है B I O S, B I O S यानी कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम।
और यहाँ पर लास्ट है सिम। सिम की full form क्या होती है? सब्सक्राइबर आइडेंटिटी। देखिए आइडेंटिटी की जगह आपको आइडेंटिफिकेशन भी मिल सकता है और मॉड्यूल। तो ये इसकी full form होती है, तो आपको याद रखनी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आया होगा। अगर आपको video अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ video को लाइक और शेयर करना, साथ ही channel को भी subscribe कर लेना। और देखिए अगर आप किसी भी टॉपिक पर video चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत।